Hi friends, welcome back to my channel Sahiba creativity. आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये सिंपल एंड इजी toran patti का डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ, जिसको बनाना बहुत इजी है। अगर आप लोग न्यू क्रोशिया चलाना सीख रही हैं तो भी आप लोग इस toran patti को इजीली बना सकती हैं। मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा बनाकर दिखाऊंगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर जो क्रोशिया लिया है, दस नंबर का क्रोशिया है और फोर प्लाई की रेड कलर की ऊन से मैं आप लोगों को बता रही हूँ। कलर कोई भी आप लोग अपनी मर्ज़ी का रख सकते हैं। पहले हम लोग नॉट लगा लेंगे। Not not को लगाने के बाद चेन बनाएंगे। यहाँ पर मैं उन्नीस बार चेन बना रही हूँ, नाइनटी नाइनटीन टाइम्स चेन बना रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से चेन बना लेना है। यहाँ पर मैंने देखिए उन्नीस बार चेन बना लिया है। अब क्रोशिया में एक बार फंदा लेंगे, डबल क्रोशिया बनाना है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से क्रोशिया में फंदा लेंगे और चौथे वाले चेन में डालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो साइड में ये तीन चेन एक डबल क्रोशिया काउंट होगा। फिर दूसरे वाले चेन में डालेंगे, एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर तीसरे वाले चेन में डालेंगे, एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब सभी चेन में डालना है और एक लाइन का बॉर्डर बनाकर कंप्लीट कर लेना है ऐसे। तो मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। मैंने देखिए यहाँ पर एक लाइन का बॉर्डर बनाकर कंप्लीट कर लिया है। लास्ट वाला चेन में भी डालेंगे और एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो यहाँ पर एक लाइन का बॉर्डर कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट राउंड का शुरुआत करेंगे। पहले तीन चेन बनाएंगे। तीन चेन एक डबल क्रोशिया काउंट होगा। फर्स्ट वाले को छोड़ देंगे, दूसरे वाले में डालेंगे और डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर तीसरे वाले में डालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे। हम लोगों को देखिए ऊपर वाले चेन में डालना है, बीच में नहीं डालना है। तो यहाँ पर देखिए पाँच बार हम लोगों को डबल क्रोशिया बना लेना है, ये साइड का चेन को काउंट करते हुए। उसके बाद यहाँ पर चेन बनाएंगे, आठ चेन बनाएंगे। आठ बार चेन बनाने के बाद अब देखिए यहाँ से क्या करेंगे, साइड से हम लोगों को पाँच काउंट करना है डबल क्रोशिया और क्रोशिया में फंदा लेंगे। डायरेक्ट हम लोगों को ये साइड का जो पांचवा वाला डबल क्रोशिया बचेगा वहाँ पर डालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे। बीच में जितना भी डबल क्रोशिया है उसको छोड़ देना है, बस साइड का साइड में पांच डबल क्रोशिया बना लेना है, बीच में आठ चेन लेते हुए। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से डबल क्रोशिया बनाएंगे। लास्ट में जो चेन है चेन के ऊपर में ही डालेंगे और डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो इस साइड में भी पांच डबल क्रोशिया बना, एक लाइन कंप्लीट हो चुका है। अब नेक्स्ट राउंड का शुरुआत करेंगे। फिर से तीन चेन बनाएंगे और तीन चेन एक डबल क्रोशिया काउंट होगा। इसके बाद में हम लोगों को चार डबल क्रोशिया दिखेगा, तो चारों के ऊपर वाले चेन में डालना है और चार बार डबल क्रोशिया बनाएंगे और चेन को काउंट करेंगे तो पांच बार डबल क्रोशिया हो जाएगा। उसके बाद जब पांच बार डबल क्रोशिया बन जाए फिर इसके बीच में आठ बार चेन बनाएंगे। आठ चेन बनाने के बाद फिर जो साइड में पांच डबल क्रोशिया दिखेगा, क्रोशिया में फंदा लेंगे और साइड में पांच डबल क्रोशिया बना लेंगे। बहुत इजी पैटर्न है, आप लोग ध्यान से देखिए, इजीली आप लोग बना सकते हैं। बस इसी तरीके से हम लोगों को बनाना है। साइड में पांच डबल क्रोशिया है, पांच डबल क्रोशिया बनाना है और बीच में आठ चेन बनाना है। देखिए दूसरा राउंड भी कंप्लीट हो चुका है बनाकर। फिर पीछे की तरफ टर्न करेंगे। जब भी टर्न करना है तो तीन चेन बना लेना है। तीन चेन एक डबल क्रोशिया काउंट होगा और उसके बाद में दिखेगा चार डबल क्रोशिया, तो चार डबल क्रोशिया के ऊपर वाले चेन में डालेंगे और डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो पांच डबल क्रोशिया हम लोगों का टोटल बन चुका है। अब यहाँ पर फिर से आठ चेन बनाएंगे। आठ चेन बनाने के बाद अब उसके बाद क्रोशिया में फंदा लेंगे और साइड में जो यहाँ पर पांच डबल क्रोशिया दिखेगा उसी के ऊपर वाले चेन में डालेंगे और पांच डबल क्रोशिया के ऊपर पांच डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो यहाँ पर हम लोगों का थर्ड राउंड कंप्लीट हो जाएगा। तो तीन राउंड हम लोगों ने सेम बनाया है, साइड में पांच डबल क्रोशिया, बीच में आठ चेन। देखिए तीन राउंड कंप्लीट कर लिया है। अब चौथे वाले राउंड में जब बनाएंगे तो हम लोगों का डिज़ाइन चेंज होगा। तो वो किस तरीके से करना है ध्यान से देखिए। जब चौथा वाला राउंड आप लोगों का चलेगा तो पहले हम लोगों को तीन चेन बना लेना है, उसके बाद साइड में जो डबल क्रोशिया है उसको कंप्लीट कर लेना है और बीच का जो चेन है जहाँ पर हम लोग आठ चेन बना रहे थे वहाँ पर हम लोगों को चार चेन बनाना है। पहले देखिए आठ चेन नहीं बनाना है, पहले चार चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार। चार चेन बनाने के बाद ये जो तीनों हैं, तीनों के नीचे की तरफ से क्रोशिया को ऐसे पकड़कर और इसको सिंगल क्रोशिया से जॉइंट कर देंगे, नीचे से फंदे को उठाना है। तो यहाँ पर ये इस तरीके से जॉइंट हो जाएगा। फिर चार चेन बनाएंगे और चार चेन बनाने के बाद साइड में जो ये पांच डबल क्रोशिया है, पांचों डबल क्रोशिया के ऊपर वाले चेन में डालेंगे और पांच बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो यहाँ पर हम लोगों का एक पैटर्न बनकर कंप्लीट हो चुका है toran patti का। आप लोग अगर चाहें इसी में आप लोग दो कलर में भी बना सकते हैं। जैसे मैंने अभी एक पैटर्न बनाया, अब दूसरे कलर को आप लोग अगर बनाना चाहते हैं तो यहीं पर कलर को ज्वाइंट कर कर आप लोग दूसरे कलर को भी अटैच कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। अब फिर से शुरुआत करेंगे। तो जैसा हम लोगों ने तीन हम लोगों ने पैटर्न बनाया था शुरुआत में, अब उसी पैटर्न को रिपीट करना है। तो जैसे साइड में डबल क्रोशिया है, पाँच डबल क्रोशिया, वैसे ही पाँच डबल क्रोशिया बना लेना है। उसके बाद फिर आठ बार चेन बनाएंगे बीच में, यहाँ पर इसके बीच में एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ चेन बनाने के बाद में उसके बाद जो साइड का डबल क्रोशिया है पांच बार, वैसे ही पांच बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो जो डबल क्रोशिया साइड का बना रहे हैं उस वो चेन में बना रहे हैं, बीच में नहीं बनाना है। सभी डबल क्रोशिया के ऊपर वाला जो चेन दिखेगा चेन में डबल क्रोशिया बनाना है और साइड में जो चेन दिखेगा उसके ऊपर भी एक डबल क्रोशिया बनाना है। तो फर्स्ट रो देखिए अब यहाँ पर कंप्लीट हुआ। अब फिर से तीन हम लोगों को ऐसे ही बनाना है। तो दूसरे राउंड का शुरुआत करेंगे, फिर से तीन चेन बनाएंगे, साइड में चार डबल क्रोशिया है तो चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। इससे पहले वाले वीडियो में भी मैंने आप लोगों के साथ toran patti का डिजाइन शेयर किया है, एक बार आप लोग चैनल को ज़रूर विजिट कर लीजिए और लिंक मैं आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और लास्ट स्क्रीन में भी दे दूंगी, आप लोग वहां से भी देख सकते हैं न्यू डिज़ाइन का toran patti का लिंक। यहाँ पर मैंने देखिए बीच में आठ चेन बनाया और साइड में जो पांच डबल क्रोशिया है उसके ऊपर पांच बार डबल क्रोशिया बना लूँगी। तो यहाँ पर दूसरा रो भी हम लोगों का कंप्लीट हो जाएगा। थर्ड रो को भी ऐसे ही बना लेंगे। फोर रो में बस हम लोगों को चेंजेस करना है, थर्ड रो तक ऐसे ही सिंपल सीधा बनाते जाना है। फिर पीछे की तरफ टर्न करेंगे, देखिए दूसरा राउंड यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। फिर थर्ड रो में क्या करेंगे, तीन चेन बनाएंगे साइड में और इस यहाँ पर जैसा डबल क्रोशिया है वैसे ही डबल क्रोशिया बनाना है।
फिर बीच में आठ चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। आठ चेन बनाने के बाद फिर साइड में जैसे पांच डबल क्रोशिया है, पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ पर हम लोगों का थर्ड रो कंप्लीट हो चुका है। सीधा बिनते हुए अब फोर रो में डिज़ाइन को चेंज करेंगे। देखिए थर्ड रो कंप्लीट हो गया है, अभी तक डिज़ाइन ऐसा दिख रहा है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, फिर से वैसे ही बनाना है, साइड में कोई भी चेंजेस नहीं करना है, बस तीन चेन बनाएंगे और साइड का चार डबल क्रोशिया दिखेगा, चार डबल क्रोशिया बनाएंगे, टोटल पाँच हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए चार बार चेन बनाएंगे, फोर रो है यहाँ पर, एक दो तीन चार, चार चेन बनाने के बाद तीनों को एक साथ में देखिए नीचे की तरफ से क्रोशिया को डालेंगे और ऐसे नीचे से फंदा निकाल कर एक सिंगल क्रोशिया से जॉइंट कर देंगे तीनों को एक साथ में। फिर यहाँ पर चार बार चेन बनाएंगे और साइड का जो पांच डबल क्रोशिया है उसको वैसे ही पांच डबल क्रोशिया बना लेना है। तो दूसरा पैटर्न भी हम लोगों का यहाँ पर बनकर तैयार हो चुका है। अब ऐसे ही आप लोगों को रिपीट करते जाना है, अपने दरवाजे के हिसाब से toran patti को कंप्लीट करना है। तो देखिए दूसरा पैटर्न यहाँ पर बनने के बाद में ऐसा दिख रहा है इसका डिज़ाइन। अगर आप लोग दो कलर में बनाएंगे तो और भी खूबसूरत लगेगा इसका डिज़ाइन बनने के बाद में। यहाँ पर फिर से देखिए अब शुरुआत करेंगे, तीन चेन बनाएंगे और जैसे हम लोगों ने तीन रो को बनाया था सीधा बीनते हुए, वैसे ही सीधा बीनना है, बीच में आठ चेन लेते हुए। साइड में जैसा पांच डबल क्रोशिया दिखेगा, पांचों डबल क्रोशिया के ऊपर में बना लेना है पांच डबल क्रोशिया, बीच में आठ बार चेन बनाएंगे। उसके बाद फिर क्रोशिया में फंदा लेंगे और साइड में जो पांच डबल क्रोशिया है उसके ऊपर पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे। यहाँ पर एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया, ऐसे करते हुए बना लेती हूँ। फिर मैं आप लोगों को बंद करना दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने एक पैटर्न और बना लिया है और यहाँ तक मैंने तीन सीधा बीना है। अब यहाँ पर जॉइंट किस तरीके से करेंगे, देखिए साइड में पांच डबल क्रोशिया बनाने के बाद फिर चार चेन बनाएंगे। चार चेन बनाने के बाद में तीनों को एक साथ में नीचे से ऐसे पकड़ेंगे, नीचे से क्रोशिया को डालेंगे, फंदा निकाल कर सिंगल क्रोशिया से जॉइंट कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए फिर चार चेन बनाएंगे और साइड का जो पांच डबल क्रोशिया है उसमें पांच डबल क्रोशिया बना लेंगे। अब बंद किस तरीके से करना है, ऐसे ही आप लोगों को रिपीट करते हुए toran patti को कंप्लीट कर लेना है। फिर एक लाइन का बॉर्डर किस तरीके से बनाएंगे, एंड किस तरीके से करना है वो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ अभी। तो देखिए यहाँ पर ये लाइन कंप्लीट हो चुका है। तो इतना बनाकर मैंने आप लोगों को दिखाया है। तो अब किस तरीके से बंद करेंगे वो ध्यान से देखिए। नीचे की तरफ से डबल क्रोशिया को काउंट करेंगे, कितना डबल क्रोशिया यहाँ पर है। तो यहाँ पर मेरा सेवन डबल क्रोशिया बच रहा है। तो यहाँ पर ऊपर की तरफ क्या करेंगे, साइड में बॉर्डर बनाने के लिए पहले तीन चेन बनाएंगे और साइड का जैसे डबल क्रोशिया है उसको वैसे ही डबल क्रोशिया बना लेंगे।
उसके बाद नीचे की तरफ सेवन डबल क्रोशिया बीच में था, तो यहाँ पर अब हम लोगों को सेवन चेन बनाना है ताकि नीचे और ऊपर दोनों तरफ बराबर बैठे। तो देखिए इस तरीके से सेवन चेन बना लेंगे और फिर साइड का जो डबल क्रोशिया है उसको डबल क्रोशिया बना लेंगे। यहाँ पर जो पांच डबल क्रोशिया दिखेगा इसके ऊपर पांच डबल क्रोशिया बना लेंगे। एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया, तीन डबल क्रोशिया, चार डबल क्रोशिया और ये पांच डबल क्रोशिया। तो अब देखिए यहाँ, यहाँ पर एक लाइन इस तरीके से हो चुका है। अब नेक्स्ट राउंड में एंड करेंगे, बॉर्डर बनाएंगे। फिर यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे और साइड का जो डबल क्रोशिया है उसमें उसके ऊपर वाले चेन में डालेंगे और डबल क्रोशिया बना लेंगे। उसके बाद जो अभी हम लोगों ने सेवन चेन बनाया है, सेवन चेन में सात बार हम लोगों को डबल क्रोशिया बनाना है। सभी चेन में क्रोशिया को डालना है, फंदा निकाल कर डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इससे हम लोगों का एक लाइन का बॉर्डर बनकर कंप्लीट हो जाएगा। जैसे हम लोगों ने शुरुआत में बनाया वैसे ही हम लोगों को एंड में भी करना है। तो मैंने एंड करना भी आप लोगों को बता दिया है ताकि आप लोग मेरे वीडियो को देखकर अगर बना रहे हैं तो आप लोगों को बनाने में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो देखिए सभी चेन में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ और डबल क्रोशिया बना रही हूँ। और लास्ट में भी वैसे ही बनाना है, जैसे लास्ट का डबल क्रोशिया है सभी के ऊपर वाले चेन में डालेंगे और डबल क्रोशिया बना लेंगे और लास्ट वाले चेन में भी डालकर डबल क्रोशिया बना लेंगे। और उसके बाद धागे को एक चेन लेकर धागे को कट कर लेंगे। देखिए यहाँ पर ये बॉर्डर बनकर कंप्लीट हो चुका है। ऐसे एक चेन बनाएंगे और यहाँ से धागे को कट कर कर खींचेंगे तो नॉट लग जाएगा। तो toran patti का डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट करना नहीं भूलिएगा। अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को देखा है और चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को क्लिक करना नहीं भूलिएगा। मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ।